अगर दोस्तों आज भोली है स्पेसल में स्पेसल हम बच्चों के लिए बनाएंगे पकोड़ा जो की बिल्कुल तीखा नहीं रहेगा लेकिन चटपटा रहेगा तो यह हम चना का दाल भिंगो का और इसको रख लिए हैं और इसको अब हम जार में पीशेंगे इसमें हम 2-3 लासन और 2 छोटा हद्रग का टुक्रों हर डाल के पीश लेंगे ह हम डÁल पीस लीये हैं अब इसमें जाएगा एक छोटा प्याज हम छोटा छोटा टुकरों में काट लिए हैं अगर आपके बच्चे प्याज नहीं पसंद करते हैं तो आप इसकिप भी कर सकते हैं प्याज डाल दिये एक छोटा टेबले स्पून हम डाल रहे हैं इसमें हल्दी दो चुटकी हम डाल रहे हैं जुआए में जनुसार आप नमक डाल लिजिएगा इसमें और एक इसपेसल चीजे में डाल रहे हैं जो कि बच्चों को बहुत पसंद आता है वो है पास्ता मसाला इस पास्ता मसाला से यह पकोड़े का स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाएगा औ अब इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अब पकोड़ा हम तलेंगे अब पकोड़ा में तयार हो ज़िया है अब इसको हम निकालेंगे शुखे पलेट में अब सारा पकोड़ा मेरा तल गया अब बच्चों के लिए स्पेसल पकोड़ा तयार है इसे बनाई और बच्चों को खिलाए वीडियो देखने के लिए थैंक्यू